तो चलिए सीधे रुख कर लेते हैं हम राजघाट का, जहाँ पर G20 के राष्ट्राध्यक्ष पहुँचे हैं बापू को नमन करने के लिए। और देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी भी मौजूद हैं। PM Modi कर रहे हैं G20 नेताओं का स्वागत राजघाट पर। यहाँ पर देखिए कैसे राजघाट पर विदेशी मेहमान पहुँचे हैं बापू को नमन करने के लिए। प्रधानमंत्री मोदी राजघाट पर पहले ही मौजूद हैं। और देखिए दिल्ली में लगातार बारिश हो रही है, हल्की बूंदाबांदी भी हो रही है। इस बीच पहुँचे हैं G20 के नेता, तमाम राष्ट्राध्यक्ष बापू को नमन करने के लिए, श्रद्धांजलि अर्पित करने के लिए। तो राजघाट पर अभी भी G20 के नेताओं के पहुँचने का सिलसिला जारी है। जैसा कि हमने आपको बताया था कि आज राजघाट पहुँचेंगे टॉप लीडर्स, दुनिया के टॉप लीडर्स, और यहाँ पर G20 का बापू का नमन यहाँ पर देखने को मिलेगा। तस्वीरें देख रहे हैं आप। थोड़ी देर पहले यहाँ पर ब्रिटेन के प्रधानमंत्री ऋषि सुनक भी पहुँचे। देखिए किस तरह से यहाँ पर प्रधानमंत्री तमाम नेताओं का स्वागत करते हुए नजर आ रहे हैं। बारिश भी हो रही है, इसके बावजूद G20 के राष्ट्राध्यक्ष लगातार पहुँच रहे हैं राजघाट पर और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी उनका स्वागत कर रहे हैं। ये तमाम विदेशी मेहमान पहुँचे हैं बापू को नमन करने के लिए, अहिंसा के पुजारी को नमन करने के लिए, राष्ट्रपिता बापू को नमन करने के लिए, जिनका सबसे बड़ा हथियार था सत्य, अहिंसा और प्रेम। और इसी संदेश के साथ वो आगे बढ़े। अहिंसा, अहिंसा परमो धर्म उन्होंने कहा और अंग्रेजों के खिलाफ लड़ाई लड़ी, देश को आजाद किया। तो देखिए राजघाट दिल्ली से सीधी तस्वीर इस वक्त हम आपको दिखा रहे हैं। राजघाट पर बापू को श्रद्धांजलि देंगे G20 के नेता। तो पूरी दुनिया का बापू को नमन। और तो आज G20 शिखर सम्मेलन का दूसरा और आखिरी दिन है और आज भी कई अहम कार्यक्रम देखने को मिलेंगे। शुरुआत इस तरह से हुई है, बापू को श्रद्धांजलि अर्पित कर तमाम राष्ट्राध्यक्ष एक एक कर पहुँच रहे हैं राजघाट। ये विदेशी मेहमान राजघाट पर पहुँचे हैं बापू को नमन करने के लिए, उन्हें श्रद्धा सुमन अर्पित करने के लिए। और इन तमाम राष्ट्राध्यक्षों की राजघाट पर अगवानी कर रहे हैं देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी। एक एक कर तमाम मेहमानों का स्वागत करते हुए, बारीकी से एक एक जानकारी देते हुए।
तो G20 शिखर सम्मेलन का आज आखिरी दिन है और आज दिन की शुरुआत इस तरह से हो रही है। मौसम बहुत सुहाना हो गया है राष्ट्रीय राजधानी दिल्ली में और देखिए एक एक करके तमाम मेहमानों के पहुंचने का सिलसिला यहाँ पर अभी भी जारी है। G20 के राष्ट्राध्यक्ष जो पूरी दुनिया की टॉप लीडर्स हैं वो पहुंचे हैं राजघाट बापू को नमन करने के लिए। तो सिर्फ देश ही नहीं, पूरी दुनिया को अपने संदेश से प्रभावित किया है हमारे राष्ट्रपिता बापू ने, मोहनदास करमचंद गांधी ने, और अहिंसा का पाठ पढ़ाया उन्होंने पूरी दुनिया को। उन्होंने कहा कि किसी भी लड़ाई को हम अहिंसा के जरिए भी लड़ सकते हैं और उसे जीत भी सकते हैं, और उन्होंने बखूबी ये कर दिखाया। तो राजघाट से लगातार ये तस्वीरें हम आप तक पहुंचा रहे हैं। राजघाट पर बापू को श्रद्धांजलि देंगे G20 के नेता। मेहमानों के आने का सिलसिला लगातार जारी है और प्रधानमंत्री मौजूद हैं। अहले सुबह वो पहुंच गए राजघाट मेहमानों के स्वागत के लिए। तो राजघाट दिल्ली से ये सीधी तस्वीर इस वक्त आप देख रहे हैं। G20 देशों के जो राष्ट्राध्यक्ष हैं उनके पहुंचने का सिलसिला अभी भी जारी है। तमाम राष्ट्राध्यक्ष पहुंच रहे हैं राजघाट। कार्यक्रम है यहाँ पर बापू को श्रद्धांजलि अर्पित करने का, उन्हें नमन करने का। तो पूरी दुनिया लगभग पहुंची है यहाँ पर बापू को नमन करने के लिए, श्रद्धांजलि अर्पित करने के लिए, और खुद देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी यहाँ पर मौजूद हैं तमाम नेताओं की अगवानी के लिए, उनके स्वागत के लिए। और देखिए मौसम बहुत अच्छा है, राष्ट्रीय राजधानी दिल्ली बिल्कुल हरी भरी और खिली खिली नजर आ रही है। और इस मौके पर जो दुनिया भर के टॉप लीडर्स हैं वो राष्ट्रीय राजधानी दिल्ली में हैं, क्योंकि आज देखिए G20 शिखर सम्मेलन का दूसरा और आखिरी दिन है। आज भी कई अहम कार्यक्रम हैं, लेकिन सुबह की शुरुआत हुई है, दिन की शुरुआत हुई है बापू को नमन करने के साथ। तो लगातार तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं राजघाट से, बापू की समाधि स्थल से। राजघाट पर G20 देशों के नेताओं के पहुंचने का सिलसिला जारी है। एक एक करके नेता अपने अपने काफिले से पहुंच रहे हैं राजघाट पर। यहां पर तमाम नेता G20 देशों के राष्ट्राध्यक्ष बापू को श्रद्धांजलि अर्पित करेंगे, पुष्पांजलि अर्पित करेंगे, उन्हें नमन करेंगे। तो देखिए यहाँ पर सुबह सुबह पहुंच गए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी। एक एक कर तमाम पहुंचने वाले नेताओं का वो स्वागत कर रहे हैं और जैसे ही तमाम राष्ट्राध्यक्ष यहाँ पर इकट्ठा हो जाएंगे, एक साथ मिलकर G20 का बापू का नमन होगा।